INDORE में पुलिस कमिश्नर सिस्टम लागू होने के बाद पुलिस लगातार बदमाशों की धरपकड़ करने में जुटी है। इसी कड़ी में कनाडिया पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है, जिसमें पुलिस ने शराब पार्टी करते ऐसे बदमाशों को गिरफ्तार किया है जो पेट्रोल पंप पर डकैती की योजना बना रहे थे। बदमाश अपने मंसूबे में कामयाब होते, इसके पहले ही पुलिस ने उन्हें धर दबोचा।
दरअसल मामला कनाड़िया थाना क्षेत्र का है, जहां पर मुखबिर से सूचना मिली थी कि बाईपास पर न्यू संपत हिल्स कॉलोनी के पीछे खाली मैदान में कुछ बदमाश धारदार हथियार के साथ शराब पार्टी करने के साथ ही किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराक में हैं। सूचना पर से पुलिस टीम मौके पर पहुंची और मौके से छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि वह संपत पेट्रोल पंप पर डकैती डालने की फिराक में थी। इससे पहले ही पुलिस के हत्थे चढ़ गए। आरोपियों के पास से देशी पिस्टल सहित धारदार हथियार बरामद हुए हैं।
जी सर डकैती वाले मामला।
कल कनाडिया पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि संपत हिल्स के पास में जो मैदान है वहाँ पर आ, कुछ व्यक्ति बैठे हुए हैं और वो डकैती की योजना बना रहे हैं और पुलिस द्वारा घेराबंदी करके इनको पकड़ा गया। तो ये और जब पूछताछ की गई तो बताया कि इनके द्वारा संपत हिल्स के पास में एक पेट्रोल पंप था, वहाँ पर ये लोग डकैती की योजना बना रहे थे करने की। इसमें जो पुलिस ने पकड़ा है वो है वसीम खान है, पिता अब्दुल मलिक, संतोष है श्यामलाल वामनिया, राजेश पिता अभय सिंह, दिलीप पिता केकड़िया, राजू पिता केकड़िया, दोनों भाई है ये, और वसीम खान पिता सलीम खान। इन छह व्यक्तियों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से एक खटकेदार चाकू, एक देसी पिस्टल, एक सब्बल और इस तरह के कुछ औजार मिले हैं जिनका उपयोग वो डकैती करने में कर सकते थे।
इनमें से कोई इनामी भी है सर?
नहीं, इनमें से इनामी नहीं है, पर पुलिस द्वारा इनका रिकॉर्ड भी देखा जा रहा है और जो भी आसपास के थानों को भी इसकी सूचना दे दी गई है। इनके पुराने, सभी के पुराने अपराध है और पुलिस इनका भी रिमांड लेकर इन पर इनसे पूछताछ करेगी।
फिलहाल पुलिस पकड़े गए आरोपियों से सख्ती से पूछताछ करने में जुट गई है, जिससे लूट की अन्य घटनाओं के खुलासे की उम्मीद जताई जा रही है। Khabar Madhya Pradesh के लिए इंदौर से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट।